दोस्तों स्वागत है आपका आपके अपने चैनल RITIK की पाठशाला में। तो बेसिकली आज की वीडियो में हम बात करने वाले होंगे डोमेस्टिक इनकम और NATIONAL INCOME में बेसिक डिफरेंस किस बात का होता है। हिंदी में बोले तो ये घरेलू आय और राष्ट्रीय आय में अंतर किस चीज का होता है, आज की वीडियो में हम इस बात पर चर्चा करेंगे। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। चलिए दोस्तों मैं शॉर्ट में देख लेते हैं कि बेसिकली डोमेस्टिक इनकम को और NATIONAL INCOME को यानी घरेलू आय को और राष्ट्रीय आय को क्या कहते हैं। तो पहले बात करते हैं हम NATIONAL INCOME की, जिसको राष्ट्रीय आय बोलते हैं। तो आपको इस बात का ध्यान रखना है कि डोमेस्टिक इनकम के अंदर और NATIONAL INCOME के अंदर हम फैक्टर इनकम को लेते हैं और फैक्टर इनकम को हिंदी में हम कारक आय कहते हैं। हमने पिछले पार्ट्स में पूरी तरीके से बात करके आ चुके हैं कि फैक्टर इनकम क्या होती है। वो इनकम जो हम किसी को सर्विस देते हैं उसके बदले में जो हमें पैसा मिलता है उसको हम फैक्टर इनकम कहते हैं। इसको हम अर्न इनकम भी कहते हैं, जो हमने कमाई है अपनी मेहनत से। तो बेसिकली NATIONAL INCOME में हमें करना क्या है कि हमारे देश के जो नॉर्मल रेजिडेंट है ना, हमें उनकी द्वारा कमाई गई इनकम को अपने देश की NATIONAL INCOME में इंक्लूड करना है। अब वहां हमें ये चेक नहीं करना कि उसने वो इनकम कमाई कहाँ है, वो डोमेस्टिक टेरिटरी में कमाए plus rest of the world यानी विदेश में कहीं भी कमाए। अगर वो हमारे देश का नॉर्मल रेजिडेंट है ना तो उसको हम अपने देश की NATIONAL INCOME में इंक्लूड कर लेंगे। अब बात करते हैं डोमेस्टिक इनकम की, जिसको हम कहते हैं घरेलू आय। तो इसके अंदर भी हम फैक्टर इनकम को लेते हैं यानी कारक आय को लेते हैं। बट डोमेस्टिक इनकम कैलकुलेट करते वक्त हमें इस बात का ध्यान रखना होता है कि हम केवल वही इनकम को इंक्लूड करें जो हमारी डोमेस्टिक टेरिटरी में कमाई गई है, यानी जो हमारी घरेलू सीमा के अंदर कमाई गई इनकम है ना, केवल उसी को हम डोमेस्टिक इनकम में इंक्लूड करते हैं। अब यहाँ इस बात का आपको ध्यान रखना है कि हमें ये नहीं देखना कि वो रेजिडेंट कमा रहा है या फिर नॉन रेजिडेंट कमा रहा है। अगर इन दोनों में से रेजिडेंट और नॉन रेजिडेंट इनने हमारी डोमेस्टिक टेरिटरी के अंदर कुछ भी इनकम कमाई है ना, तो उसको हम डोमेस्टिक इनकम के अंदर इंक्लूड कर लेंगे। आपको इस बात का ध्यान रखना है। तो चलिए दोस्तों देखते हैं इनकी प्रॉपर डिफाइन क्या होती है कि अगर पेपरों में लिखने के लिए आए तो हमें इसमें क्या लिखना होगा।
तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं देखना कि ये घरेलू आय और राष्ट्रीय आय में बेसिक डिफरेंस क्या होता है। तो आपको दिख रहा होगा घरेलू आय को इंग्लिश में हम डोमेस्टिक इनकम भी कहते हैं और यहाँ आपको शॉर्ट फॉर्म में एक वर्ड लिखा हुआ दिख रहा होगा जिसको पढ़ते हैं N D P at F C. हम घरेलू आय को शॉर्ट फॉर्म में N D P at F C भी कभी कभार लिख देते हैं। अगर कहीं आपको ये लिखा हुआ दिखता है ना, इसका मतलब वो घरेलू आय की बात कर रहा है। जबकि राष्ट्रीय आय को हम शॉर्ट फॉर्म में N N P at F C लिखते हैं। तो अगर कहीं भी आपको N N P at F C लिखा हुआ दिखता है ना, तो आप समझ जाना वो राष्ट्रीय आय की बात कर रहा है। चलिए दोस्तों अब इनकी डिफाइन देख लेते हैं। ये एक देश की घरेलू सीमा में सृजित कारक आय का कुल जोड़ है, भले ही ये आय निवासियों द्वारा सृजित की गई हो अथवा गैर निवासियों द्वारा। तो घरेलू आय का मतलब क्या होता है? तो घरेलू आय का मतलब है कि जो हमारी घरेलू सीमा के अंदर, जिसके बारे में हम बात करके आ चुके हैं डोमेस्टिक टेरिटरी क्या होती है, उसके अंदर अगर कोई भी व्यक्ति कारक आय, कारक आय मतलब होता है फैक्टर इनकम, सृजन मतलब होता है जनरेट करना या फिर पैदा करना या फिर एक तरीके से वो अर्न करता है किसी चीज़ को। अगर कोई व्यक्ति हमारी घरेलू सीमा के अंदर किसी भी प्रकार की कारक आय को कमाता है तो अगर हम सभी की आय को हम जोड़ दें तो वो क्या निकल कर आ जाती है, हमारे देश की घरेलू आय निकल कर आ जाती है। जब हम घरेलू आय कैलकुलेट करते हैं ना, तो हम ये चेक करते हैं कि वो हमारे घरेलू सीमा के अंदर अर्न की गई है या नहीं की गई है। बस हम यही देखते हैं। हम ये नहीं चेक करते हैं कि वो निवासियों द्वारा कमाई गई है या फिर गैर निवासियों द्वारा अर्न की गई है। अगर वो हमारी घरेलू सीमा के अंदर कमाई है, चाहे वो निवासी कमाए या फिर गैर निवासी कमाए, उसको हम अपनी घरेलू आय के अंदर इंक्लूड कर लेते हैं। तो चलिए दोस्तों देख लेते हैं अब राष्ट्रीय आय की डिफाइन क्या है। ये एक देश के निवासियों द्वारा सृजित कारक आय का कुल जोड़ है, भले ही ये आय घरेलू सीमा के अंदर सृजित की गई हो अथवा शेष विश्व में हो। इसका मतलब क्या है, जब हम राष्ट्रीय आय कैलकुलेट करते हैं ना, तो हमें ये चेक करना पड़ता है कि जो भी इनकम कमाई है ना, वो हमारे देश के निवासी ने कमाई हो। अगर हमारे देश के निवासी ने वो इनकम कमाई है, चाहे वो हमारे देश की घरेलू सीमा में कमाई हो या फिर उसने कहीं बाहर जाके, यानी शेष विश्व का मतलब होता है विदेश में जाके कमाई हो, अगर वो हमारे देश का निवासी है और उसने हमारे देश में या फिर विदेश में कहीं भी इनकम कमाई है ना, तो उसको हम अपने देश की राष्ट्रीय आय में सम्मिलित कर लेते हैं। तो हम घरेलू आय के अंदर उस इनकम को इंक्लूड करते हैं जो कि हमारी सीमा के अंदर कमाई गई है, चाहे वो आपका निवासी कमाए या फिर गैर निवासी कमाए। जबकि राष्ट्रीय आय में हम केवल उस इनकम को इंक्लूड करते हैं जो कि हमारे निवासी यानी नॉर्मल रेजिडेंट ने कमाई हो, चाहे वो हमारे घरेलू सीमा के अंदर कमाई हो या फिर उसने यानी विदेश में जाकर कमाई हो, तो उसको हम अपने राष्ट्रीय आय में इंक्लूड कर लेते हैं। इसमें विदेशों से प्राप्त शुद्ध कारक आय सम्मिलित नहीं होती है। अब आप सोच रहे होंगे इसका मतलब क्या है, तो विदेशों से प्राप्त शुद्ध कारक आय को हम शॉर्ट फॉर्म में कभी कभार एन एफ I A भी बोल देते हैं। तो अब सिंपल से आप सोचिए कि जब हम घरेलू आय पढ़ रहे थे तो उसके डिफाइन में हमने ये पढ़ा कि हमारे देश की घरेलू सीमा के अंदर हमें जो भी इनकम कमाई हो ना, हम केवल उसको इंक्लूड करते हैं। तो प्राप्त शुद्ध कारक आय आपकी वो इनकम होगी जो हमने विदेशों से कमा के अपने देश के अंदर लेकर आए हैं। तो जब हम अपने देश के अंदर लेकर आएंगे तो वो हमने कहीं ना कहीं अपनी घरेलू सीमा में नहीं कमाई होगी, तो यही कारण है कि उसको हम घरेलू आय में सम्मिलित नहीं करते हैं। इसमें विदेशों से प्राप्त शुद्ध कारक आय सम्मिलित होती है। जबकि अगर मैं बात करूँ राष्ट्रीय आय की, तो राष्ट्रीय आय के अंदर मैंने यही बताया कि अगर निवासी ने इनकम हमारे देश के अंदर कमाई हो या देश के बाहर कमाई हो, अगर वो निवासी है तो उसको हम अपने देश की राष्ट्रीय आय में सम्मिलित कर लेंगे। तो मान के चलिए एक पर्सन ने यू एस ए में जाकर कुछ इनकम कमाता है और इंडिया आ जाता है उसको लेकर, तो उसके द्वारा जो यू एस में इनकम कमाई गई है ना, तो वो भी हमारे देश की राष्ट्रीय आय में सम्मिलित होगी। तो ये कारण है कि इसके अंदर विदेशों से प्राप्त शुद्ध कारक आय को सम्मिलित यानी ऐड कर लिया जाता है, जबकि घरेलू आय के अंदर हम विदेशों से प्राप्त शुद्ध कारक आय को सम्मिलित नहीं करते हैं।
तो दोस्तों I hope आपको अब समझ आ गया होगा बेसिकली डोमेस्टिक इनकम और नेशनल इनकम में बेसिक डिफरेंस क्या होता है, यानी घरेलू आय और राष्ट्रीय आय में बेसिक डिफरेंस किस बात का होता है। जब आप नेशनल इनकम को कैलकुलेट करते हो ना, तो आपको इस बात को ध्यान रखना है कि वो जो इनकम कमाई गई हो वो हमारे नॉर्मल रेजिडेंट ने कमाई हो। ये मैटर नहीं करता है कि वो डोमेस्टिक टेरिटरी में कमाई हो या फिर रेस्ट ऑफ the world में कमाई हो। अगर इन दोनों में से उसने कहीं भी अगर इनकम अर्न करी है और हमारे देश का नॉर्मल रेजिडेंट है तो उसको नेशनल इनकम के अंदर इंक्लूड कर लेंगे। जबकि डोमेस्टिक इनकम में आपको ये चेक करना पड़ेगा कि वो इनकम उसने कहाँ कमाई है, वो डोमेस्टिक टेरिटरी में ही कमाई होनी चाहिए। अब वो यहाँ मैटर नहीं करता कि वो नॉर्मल रेजिडेंट है या फिर नॉन रेजिडेंट है, बस अगर वो हमारी डोमेस्टिक टेरिटरी के अंदर कमाई गई है ना तो उसको हम डोमेस्टिक इनकम में इंक्लूड कर लेंगे। आपको याद इस प्रकार से रखना है कि जब भी डोमेस्टिक इनकम की बात होगी तो डोमेस्टिक टेरिटरी का एक वर्ड आपको याद आना चाहिए, उसके अंदर जो भी इनकम कमाई होगी आप उसको हमारे देश की डोमेस्टिक इनकम में इंक्लूड कर लेंगे। तो दोस्तों I hope आपको क्लियर हो गया होगा बेसिकली डोमेस्टिक इनकम और नेशनल इनकम में बेसिक डिफरेंस किस बात का होता है। दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें और चैनल पे पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं आपसे अपनी अगली वीडियो में, जब तक के लिए सीखते रहिए और सिखाते रहिए।